नमस्कार, बहुत स्वागत आपका jyotish disha satya ki raah में। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. शुरुआत करते हैं आज के नए दिन का और आज के jyotish disha का। नया दिन jyotish disha के क्षेत्र में, ज्योतिष के क्षेत्र में आप लोगों की सकारात्मक ऊर्जा के लिए कितना खास है, क्या कुछ ये आपको देना चाहता है। जब इस क्षेत्र में आप प्रवेश करते हैं, ज्योतिष विज्ञान के क्षेत्र में प्रवेश करते हैं, तो बहुत कुछ आपको मिलने लग जाता है, आप बहुत कुछ पाने लग जाते हैं और यही मिलना और पाना आपको सबसे अलग कर देता है, सबसे खास कर देता है। आइए शुरुआत करते हैं आज के jyotish disha का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। वैशाख माह पूर्णिमा तिथि, आज बुद्ध पूर्णिमा है। शाम सात बजकर बाईस मिनट तक पूर्णिमा है। इसके बाद ज्येष्ठ माह लग जाएगा। चंद्रमा वृश्चिक राशि में और नक्षत्र सुबह नौ बजकर चौदह मिनट तक विशाखा और उसके बाद अनुराधा नक्षत्र। योग रहेगा आज का परिघ, तदनुसार दिनांक 23 मई दिन गुरुवार। राहुकाल का समय गुरुवार के दिन दोपहर डेढ़ से तीन और गुलिक काल का समय रहेगा सुबह नौ से दस बजकर तीस मिनट तक। राहुकाल नए और शुभ कामों के लिए शास्त्रोक्त वर्जित करता है। गुलिक काल हर एक नया और शुभ काम आरंभ करा देता है। आइए शुरुआत करते हैं आज के अब भविष्यवाणी का। मेष राशि, सब कुछ आपके लिए बेहद सहज रहेगा। आप सब कुछ बहुत आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। पढ़ाई के लिए आपको किसी भी प्रकार की चिंता की आवश्यकता नहीं है। शिक्षा ऊंचाई तक आपके जाएगी। व्यापार नेक्स्ट लेवल पर जा रहा है। बिजनेस की चिंता ना करिए। आप जो प्राप्त किए हैं वो आपके बढ़ने का समय आ गया है। प्राइवेट सेक्टर में उतार चढ़ाव बढ़ेगा, परिस्थितियां प्रतिकूल होंगी, चीज़ें कष्ट देंगी। सरकारी क्षेत्र सकारात्मक उद्देश्य की पूर्ति करेगा।
गवर्नमेंट सेक्टर आप तेजी से आगे लेकर के जाएंगे। नई जिम्मेदारियां मिल सकती हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, अवसर अच्छे मिलेंगे, परेशानियों से बाहर निकलेंगे। स्वास्थ्य के मामले में हर तरह से आपको उत्तमता प्राप्त हो रही है, स्वस्थ महसूस करेंगे। क्या उपाय करना है? मेष राशि वालों को आज के दिन को शुभ करने के लिए बुद्ध पूर्णिमा ओम सम सोमाय नमः, चंद्रमा का खास मंत्र सात बार बस जप लीजिएगा, दिन आपके फेवर में चलता चला आएगा। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। वृषभ राशि, मानसिक मजबूती के साथ आगे बढ़ेंगे आप। पढ़ाई अच्छी चलेगी। शिक्षा में आपको किसी तरह की चिंता की आवश्यकता नहीं है। शिक्षा का क्षेत्र अनुकूलता के साथ चल रहा है। व्यापार थोड़ा सा टफ सिचुएशन में है, बिजनेस पर फोकस करने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर को थोड़ा ध्यान दें, प्राइवेट सेक्टर में उतार चढ़ाव बढ़ेगा। सरकारी क्षेत्र सकारात्मक उद्देश्य की पूर्ति करा रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में आप उन्नति प्राप्त करेंगे। दाम्पत्य जीवन आपके लिए कष्ट देगा, पति पत्नी के बीच तालमेल की कमी रहेगी। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या हो सकती है आज और हड्डियों से संबंधित दिक्कत रहेगी। क्या उपाय करना है वृषभ वालों को आज तेईस तारीख को? प्रयोग के तौर पर अपने माथे पर हल्दी का तिलक लगाइएगा। शुभ रंग आपके लिए आज लाल, भाग्य प्रतिशत चौवन। मिथुन राशि, तेईस मई, पढ़ाई में आज पूर्णता के साथ उन्नति है, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं है। व्यापार थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव देगा, बिजनेस पर ध्यान देने की ज़रूरत है, सावधानी बरतने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर आप पर कुछ विशेष कृपा दे रहा है, प्राइवेट सेक्टर में कुछ अलग से आप उन्नति प्राप्त करेंगे। सरकारी क्षेत्र में सुधार अपने आप आएगा, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता बनी हुई है। दाम्पत्य जीवन को लेकर के थोड़ा सावधान रहें, दाम्पत्य जीवन में परेशानियां आ सकती हैं, तनाव बढ़ सकता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो खांसी जुकाम की शिकायत और पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर आपको अपने हाथों से किसी छोटे बच्चे को खाने पीने के लिए कुछ देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आसमानी, भाग्य प्रतिशत चौवन। कर्क राशि, सकारात्मक उद्देश्य की शुरुआत है आज। चंद्रमा पंचम भाव में आए हैं, पढ़ाई में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। वृश्चिक का चंद्रमा है, शिक्षा ऊंचाई तक लेकर जाएगा। व्यापार उतार चढ़ाव बढ़ा रहा है, बिजनेस की स्थिति डामाडोल स्थिति है। प्राइवेट सेक्टर में आज कुछ अच्छा सोच करके अगर आप करेंगे तो उसका रिजल्ट अच्छा मिलेगा। सरकारी क्षेत्र में बहुत कुछ सुधार नहीं है, गवर्नमेंट सेक्टर में समस्याएं बढ़ सकती हैं। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो पति पत्नी के बीच तालमेल थोड़ा बहुत बच्चों को लेकर के बिगड़ सकता है। नीच का चंद्रमा है, शनि का नक्षत्र है, सावधानी बरतें, खास तौर पर दोपहर बारह बजे के बाद। स्वास्थ्य के मामले में आज डाइजेशन की समस्या रहेगी। कर्क राशि वालों को क्या उपाय करना है? बुद्ध पूर्णिमा स्पेशल कच्चे दूध से शिवलिंग पर अभिषेक कर दें। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। बात करते हैं सिंह राशि की। चतुर्थ के चंद्रमा का प्रभाव आज बलवान है। पढ़ाई में आज पूर्णता रहेगी। शिक्षा की स्थिति आपके अनुकूल है, शिक्षा में सुधार हो रहा है। व्यापार तकलीफ दे रहा है, थोड़ा सा बिजनेस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के आप जितना अपने आप को साधें उतना ही बेहतर रहेगा। सरकारी क्षेत्र आप पर हर प्रकार की कृपा दे रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर सकारात्मक उद्देश्य पूर्ण कर रहा है। दाम्पत्य जीवन की बात थोड़ा सा अगर करना हो यहाँ पर तो पति पत्नी के बीच तालमेल की कमी रहेगी, कुछ बाहरी लोगों का हस्तक्षेप हो सकता है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर अपने कंठ पर थोड़ा सा लाल चंदन लगा लीजिएगा। सिंह राशि, शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत बावन। बात करते हैं अब कन्या राशि की। चंद्रमा तृतीय भाव में रहेंगे। पढ़ाई में आज सुधार होगा, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं। व्यापार अनुकूल है, बिजनेस में सकारात्मकता है, उत्तमता के साथ आगे बढ़ रहा है बिजनेस। प्राइवेट सेक्टर थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव दे रहा है, प्राइवेट सेक्टर को आप बल दें। सरकारी क्षेत्र मजबूत स्थिति में है, गवर्नमेंट सेक्टर में मजबूती रहेगी। दाम्पत्य जीवन कन्या राशि, मन खिन्न रहेगा, चीज़ें बिगड़ी हुई सी लगेंगी। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो अवसर अच्छे हैं।
तो आज समय पर दवाओं का सेवन और बहुत ध्यान देना उत्तम स्वास्थ्य का परिचायक बनेगा। प्रयोग क्या करना चाहिए? अपने कंठ पर चंदन का तिलक लगा लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज सफेद, भाग्य प्रतिशत पचपन। तुला राशि, द्वितीयस्थ चंद्रमा है। द्वितीय भाव का चंद्रमा पढ़ाई के लिए थोड़ा परेशानी का कारण बन जाता है, बहुत अच्छी शिक्षा नहीं रहेगी। उतार चढ़ाव बढ़ेगा, व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस की चिंता कदापि न करें। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छा परिणाम दे रहा है, प्राइवेट सेक्टर को आप बल देने में कामयाब होंगे। सरकारी क्षेत्र सुधार अपने आप लाएगा, गवर्नमेंट सेक्टर में सुधार अपने आप आएगा। दाम्पत्य जीवन अनुकूलता के साथ चल रहा है, उत्तम स्थिति में रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में सब कुछ बहुत अनुकूल रहेगा, स्वस्थ महसूस करेंगे। क्या उपाय करना चाहिए आज तुला राशि वालों को? आज चंद्रमा के द्वितीयस्थ होने का सकारात्मक परिणाम ले लीजिएगा। एक स्टील के बर्तन में कच्चा दूध लेकर शिवलिंग पे अर्पित कर दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। चंद्रमा की स्थिति वृश्चिक में है। वृश्चिक वालों के लिए आज का दिन कैसा बीतने वाला है? पढ़ाई अच्छी है, शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं। व्यापार अनुकूल रहेगा, बिजनेस में आपको शुभता मिलेगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बड़ा परिणाम दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर में उन्नति रहेगी, प्राइवेट सेक्टर वालों को नौकरी में प्रमोशन है। सरकारी क्षेत्र में तनाव बढ़ सकता है, थोड़ा संभल कर चलने की आवश्यकता है गवर्नमेंट सेक्टर वालों को। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, अवसर अच्छे मिलेंगे। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो पेट की समस्या हो सकती है आज। वृश्चिक वाले क्या उपाय करें? अपने कंठ पे शहद का तिलक लगाइए। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत चौवन। धनुराशि, द्वादश के चंद्रमा का प्रभाव है आज। पढ़ाई में ऊंच नीच थोड़ी बहुत, लेकिन नए कोर्स में एडमिशन वालों के लिए, बच्चों के लिए जो धनु के हैं, उत्तम स्थिति है। विदेश भाव में चंद्रमा है, विदेश में रह करके पढ़ाई करने वाले या विदेश जाने की चाह रखने वालों के लिए दिन अच्छा रहेगा शिक्षा क्षेत्र में। व्यापार की बात करें तो बाहरी लोगों से कुछ मदद मिलने की आज उम्मीद कर सकते हैं, पैसा आज आएगा। प्राइवेट सेक्टर में स्थितियां थोड़ी सी डामाडोल होंगी, प्राइवेट सेक्टर बहुत अच्छी स्थिति में नहीं रहेगा, चीज़ें बिगड़ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र अच्छा है, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता है। दाम्पत्य जीवन उतार चढ़ाव के साथ पति पत्नी के बीच तालमेल की कमी, थोड़ा संभल कर चलने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो थोड़ा बहुत बैक की प्रॉब्लम आज हो सकती है। क्या उपाय करना धनु वालों को? प्रयोग के तौर पर अपने कंठ पर कच्चे दूध का तिलक करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। मकर राशि, एकादश का चंद्रमा आया। पढ़ाई में आज आपके अनुसार फल मिलेगा। शिक्षा में जो आपने विचार किया, जैसा आपने विचार किया, उसके हिसाब से परिणाम प्राप्त करेंगे। व्यापार टफ है, बिजनेस की स्थिति थोड़ी सी तनावपूर्ण है, बहुत अच्छी स्थिति नहीं है बिजनेस की। प्राइवेट सेक्टर में आज जैसा आप विचार कर रहे हैं उसके हिसाब से आपको उत्तमता प्राप्त होने जा रही है। मकर राशि, सरकारी क्षेत्र, काम में मन कम लग रहा है, कुछ मैटर इधर उधर के आज सामने आ सकते हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, अवसर अच्छे मिल रहे हैं, परेशानियों से बाहर निकलेंगे। स्वास्थ्य बेहतर रहेगा, स्वास्थ्य में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। क्या उपाय करना है आज? आज मकर राशि वालों को शिवलिंग पर शहद अर्पित करना होगा। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत पचपन। कुंभ राशि, यहाँ चंद्रमा दसम भाव के राजा बन के बैठे हैं। थोड़ा निगेटिव मैटर है कुंभ के लिए। चंद्रमा की स्थिति बहुत अच्छी नहीं होती है। छठे के स्वामी होते हैं। पढ़ाई में स्थिति उतार चढ़ाव से युक्त है, शिक्षा परेशान करेगी। व्यापार अच्छा रहेगा, बिजनेस को आप चिंता कदापि न करें। बिजनेस में आप, आप जैसा विचार किए हैं उसके हिसाब से परिणाम मिल रहा है। प्राइवेट सेक्टर में बल मिल रहा है, तेजी से आगे बढ़ेंगे, शुभता आपको मिलेगी प्राइवेट सेक्टर वालों को। सरकारी क्षेत्र में कुंभ राशि, गवर्नमेंट सेक्टर प्रमोशन की खुशखबरी और संभव है कि कोई महिला मित्र मददगार साबित हो। दाम्पत्य जीवन, चौथे का चंद्रमा खष्ठेश होकर के बैठा है। बारी लोग आपके दाम्पत्य सुख में बाधक रहेंगे। स्वास्थ्य के मामले में बात करें तो आज ब्लड प्रेशर और किडनी की शिकायत रहेगी। प्रयोग के तौर पर ओम हंग हनुमते नमः, इस मंत्र का ग्यारह बार जाप कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। अंतिम राशि मीन, यहाँ चंद्रमा भाग्य स्थान पर है। बलवान समय है, बलवान भाग्य है आज। पढ़ाई हर तरह से आपके लिए सकारात्मक, शिक्षा में पूर्णता, व्यापार थोड़ा सा रिस्क लेंगे, बड़ा प्रॉफिट होगा। प्राइवेट सेक्टर स्थितियाँ आपके लिए अनुकूल कर रहा है, मजबूती प्राप्त कर रहे हैं आप। सरकारी क्षेत्र थोड़ा मुश्किल पैदा करेगा, गवर्नमेंट सेक्टर पर ध्यान देने की ज़रूरत है। दाम्पत्य जीवन, पत्नी और पति के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। स्वास्थ्य, किडनी की समस्या, माइग्रेन की दिक्कत होगी। प्रयोग के तौर पर आज कच्चा दूध अपने ऊपर छिड़काव करिए। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत बासठ, सिक्सटी टू। राशियों की स्थिति के बाद आइए आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज का सक्सेस की। अपनी अनामिका उंगली में कच्चा दूध लगाइए, कंठ को छूकर सात बार ओम नमः शिवाय का जाप कर लीजिए। पूर्णिमा का दिन भगवान भोलेनाथ का दिन होता है। चंद्रमा को मस्तक पर भगवान भोलेनाथ ने धारण किया है और जीवन में सकारात्मकता यहाँ से शुरू करते हैं। आगे बढ़ते हैं, जान लेते हैं आज का स्पेशल भाग्याक्षर। मेष द अक्षर, वृषभ का, मिथुन छोटा अ अक्षर, कर्क सा, सिंह प अक्षर, कन्या चा, तुला हा अक्षर, वृश्चिक भा, धनु या अक्षर, मकर पा, कुंभ ज अक्षर, मीन था। शुभ भाग्याक्षर सादे चौकोर कागज पर लिखना है और अपने पास रखना है। चर्चा अब आज के आयुष्मान भव की। दिनांक 23 मई कैसा हो, पूरा वर्ष आपके फेवर में हो जाए, चाहते हैं ना? करिए एक खास उपाय। गौशाला में आप काले तिल का दान करें, अपना जूता चप्पल नया लेकर के किसी जरूरतमंद को दें। जल का दान अनिवार्य है। किसी जरूरतमंद को पेट भर भोजन कराएं। जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो क्या करे, किसी को खाना खिला दीजिए। गायत्री मंत्र का एक माला जाप करिए और पति पत्नी मिलकर रुद्राभिषेक करवा लें। तो आज के अंक में इतना ही। अनुमति दीजिएगा, अपना ख्याल रखें। कल मुलाकात करते हैं इंदौर में। मिलने के लिए कार्यालय के नंबर पर आप व्हाट्सएप जरूर करिएगा। धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।